नमस्ते, वेलकम टो आवर चनल, मैं रुणचन सर्मा आप लोग के सामने आज ऐसे तीन आसन लेकर आई हूँ जो हमारे लिए बहुत फायदमत है जो यह आसन करने से हम लोग के इम्मुनिटी स्ट्रॉंग होती है और ब्लड स्रकुलेशन अच्छा होता है और बच्चों से लेकर बुढ़े तक की मेमोरी अच्छी रहती है और बहुत सारे गुन है इनकी हम लोग यौंग दिखते हैं हर रोज हर रोज हम लोग ये करेंगे तो हम लोग योंग दिखेंगे और थाइरोड की किसी को प्रॉब्लम है तो थाइरोड की बिमारी के लिए ये आसन बहुत अच्छी है और भी बहुत सारे गुन है इनकी जो लीवर और किद्नी का प्रॉब्लम रहता है आदमी को हर रोज हम लोग यह आसन करेंगे तो हम लोग के लिए बहुत सारे फायदे में देंगे इन आसन करने से बीपी को कंट्रोल करता है हम लोग का जो मोटापा है वो भी कम होता है हम लोग 10 से 15 मिनित हर रोज इन आसन को करेंगे तो और सरे से लेके मस्तिस्त की तक की बहुत सारे फायदे है इन आसन करने से आप लोग भी जरूर कीज़ेगा हम लोग पहले करेंगे सर्वागा समा इसके लिए हम लोग सीधे होके सो जाएंगे इसके बाद धीरे धीरे पेर को उपर उठाएंगे को हाथ से होड करेंगे इसे आप लोग को एक मिनिट होड करना है इसके बाद धीरे से रिलाक्स होकर रखेंगे हाथ उसके बाद हम लोग करेंगे खलासना इसके लिए पेर को सीधा कर लेंगे फिर से लेट जाएंगे धीरे धीरे करके पेर को ऐसे हम लोग को एक से दो मिनिट होल करके रहना है इसके बाद इसके बाद रिलाक्स होकर एक मिनिट अब करेंगे धनुरासना धनुरासना करने के लिए हम सिधे लेट चाहेंगे और दोनों हाद से पेर को पकरेंगे और खीचेंगे जितना सकते हैं हम लोग खीचेंगे उपड़ इससे हम लोग को चार से पासवर करना है हर रोज आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राब करना ना भूले धेंगा बाद